चौथी इसकी विशेषता है कि अंकगणितीय संबंधी शुद्धता को ये प्रकट कर लेती है, यानी बहुत आसानी से पता चल जाता है कि जो लेखे किए गए हैं उसमें अंकगणितीय लिखने से संबंधित, संख्याओं को लिखने से संबंधित कोई अशुद्धता, कोई त्रुटि हुई है क्या, कैसे पता चलता है? हमने गोल्डन रूल ऑफ अकाउंटेंसी देखा, डेबिट और क्रेडिट, वास्तविक, व्यक्तिगत और अवास्तविक खातों के आधार पर उसके नियम देखे। जब हम इन्हीं नियमों के आधार पर जनरल एंट्री यानी कि पंजी प्रविष्टि करते हैं तो हम देखते हैं कि बहुत सारे खाते डेबिट होते हैं, बहुत सारे क्रेडिट होते हैं। अमाउंट जब हम लिखते हैं तो हम देखते हैं कि ये दोनों पक्षकार साथ-साथ चलते हैं। जितनी अमाउंट हम डेबिट में लिखते हैं उतनी ही अमाउंट हम क्रेडिट में लिखते हैं। आगे जब हम जनरलाइज करेंगे, पंजी प्रविष्टियां करेंगे तो कुछ इस तरह की पंजी प्रविष्टियां हमको प्राप्त होंगी। यहाँ हम देख रहे हैं कि जितनी अमाउंट हम डेबिट में लिख रहे हैं उतनी ही अमाउंट हम क्रेडिट में भी लिख रहे हैं। और लास्ट में हम देख रहे हैं कि ये जो बैलेंस आ रहा है, टोटल जो आ रहा है जनरल का, वो बराबर आ रहा है। जनरल कर लेने के बाद सेकंड स्टेप में जब हम आते हैं तो वो कहलाता है लेजर यानी कि खाता बही। अब हम यहाँ पर खाता बही का एक प्रारूप देख रहे हैं। इस खाता बही में हम इन जिन पॉइंट्स को हमने यहाँ पर लिखा हुआ है, ये वास्तव में उसी जनरल के द्वारा हमने यहाँ पर लाए हैं पोस्टिंग करके। और इस खाता बही का जो आंसर आया है, जिसे हम यहाँ पर बैलेंस के रूप में देख रहे हैं, इन्हीं बैलेंस के आधार पर हम तैयार करते हैं तलपट यानी कि ट्रायल बैलेंस। और ये तलपट ही एक ऐसा हथियार होता है जिससे हम इन, जो भी सौदे होते हैं उनके गणितीय शुद्धता की जांच करते हैं। कैसे करते हैं? जब हम तलपट यानी कि ट्रायल बैलेंस बनाते हैं तो हम इसके बैलेंस को टैली करते हैं। तलपट के दोनों तरफ का जो योग है, डेबिट और क्रेडिट, वो इक्वल आना चाहिए। और अगर ऐसा नहीं होता है तो हम ये मान लेते हैं कि कहीं ना कहीं कोई त्रुटि हुई है और फिर वहाँ से हम बैक चलते हैं और उस त्रुटि को, उस अंकगणितीय त्रुटि को ढूंढने का प्रयास करते हैं। ओवरऑल हम ये कह सकते हैं कि अगर हम दोहरा लेखा प्रणाली के आधार पर लेखे नहीं किए होते तो शायद हम जनरल से लेजर और लेजर से तलपट तक का सफ़र नहीं कर पाते। और ऐसी कंडीशन में हमने क्या गलती की है, चाहे वो लेजर से रिलेटेड हो या जनरल से रिलेटेड हो, ये हम लास्ट तक पकड़ ही नहीं पाते। यानी हम ये कह सकते हैं कि दोहरा लेखा प्रणाली ही एक ऐसी प्रणाली है जिसके आधार पर हम लेखों की गणितीय शुद्धता की जांच कर पाते हैं। अगली विशेषता के रूप में हम देखते हैं कि दोहरा लेखा प्रणाली पूर्ण रूप से वैज्ञानिक है। क्यों हम इसे वैज्ञानिक कह सकते हैं? हमने देखा कितने सारे नियम सिद्धांतों को फॉलो करते हुए ये आगे बढ़ती है। नियमों के बारे में हमने देखा कि कौन-कौन से नियम लगाकर हम किस-किस तरह से आ, एंट्री करते हैं। खातों को कितना व्यवस्थित रूप से वर्गीकृत किया गया है, क्रमबद्ध रूप से हम खातों का निर्माण करते हैं। बहुत सारे लेखांकन के सिद्धांतों को फॉलो करते हुए ये प्रणाली आगे बढ़ती है। अगर हम विज्ञान की एक विशेषता कारण परिणाम की बात करें तो वो भी इसके अंतर्गत आ जाता है। बिना वजह कहीं भी कोई प्रविष्टि नहीं की जाती। जब हम दोहरा लेखा प्रणाली से एंट्री करते हैं तो हम देखते हैं कि व्यावसायिक सौदा क्या है, किस आधार पर किस तरह से हम उसकी प्रविष्टि करें, कहाँ पर लिखें, क्यों लिखें, इन सभी बातों का हल ढूंढते ढूंढते ही हम दोहरा लेखा प्रणाली के अंतर्गत लेखांकन करते हैं। तो हम कह सकते हैं कि दोहरा लेखा प्रणाली अपने आप में एक सुव्यवस्थित क्रमबद्ध रूप से लेखा करने का एक नियम बताती है, यानी कहीं ना कहीं ये पूरी तरह से वैज्ञानिक पद्धति पर आधारित है। अगली विशेषता के रूप में हम ये कह सकते हैं कि दोहरा लेखा प्रणाली एक निश्चित उद्देश्य पर आधारित है। ये निश्चित उद्देश्य चाहे वित्तीय हो, कंपनी की वित्तीय स्थिति को प्रकट करें या किसी नियोजन से संबंधित हो। जब हम बात करते हैं वित्तीय स्थिति की, तो इन्हीं लेखों के माध्यम से जनरल से सफर तय करते करते जनरल लेजर, तलपट और फिर हम वित्तीय विवरणों तक पहुंच जाते हैं, जहां पर हम व्यापार खाता, लाभ हानि खाता और चिट्ठा बनाना शुरू कर देते हैं। व्यापार खाते के फॉर्मेट में हम देखते हैं कि इसके अंतर्गत व्यापार में उत्पादन, निर्माण से संबंधित बहुत से लेखे किए जाते हैं। इन्हीं के अंतर्गत हम लाभ हानि खातों का निर्माण करते हैं। जैसे कि आप इस प्रारूप में देख रहे हैं कि बहुत सारे अप्रत्यक्ष व्यय इसमें शामिल होते हैं, हानियां इसमें शामिल होती हैं, व्यापार को होने वाली आय और लाभ हम देख रहे हैं कि इसके क्रेडिट पक्ष में शामिल होते हैं। फिर इन्हीं विवरणों के आधार पर तैयार किया जाता है चिट्ठा, जिसे हम कहते हैं फाइनल अकाउंट। फाइनल यानी कि फाइनली हमको पता चल गया कि व्यवसाय की स्थिति क्या है।
ये जो फाइनल अकाउंट है ये दो भागों में बटा रहता है, एक और दायित्व, दूसरी ओर संपत्तियाँ। यहाँ पे आप देख रहे हैं इनका जो बैलेंस है टोटल होता है, इक्वल होता है, यानी कि ये बताता है कि व्यापार में दायित्व और संपत्ति की क्या-क्या स्थितियाँ हैं। तो ये व्यापार खाता, लाभ हानि खाता, आर्थिक चिट्ठा, कुल मिलाकर इन सभी चिट्ठों, इन सभी विवरणों के आधार पर हम पूरी की पूरी कंपनी की वित्तीय स्थिति का पता लगा सकते हैं। तो ये कह सकते हैं कि दोहरा लेखा प्रणाली व्यापार का जो उद्देश्य होता है उसको फुलफिल करती है, उसको पूरा करती है। वैसे ही इसकी एक विशेषता यह है कि इसमें खातों का वर्गीकरण सुव्यवस्थित ढंग से किया जाता है। आपने देखा कि कितने अच्छे तरीके से खातों को वर्गीकृत कर दिया गया, व्यक्तिगत खातों को अलग कर दिया गया। हमने देखा कि उसमें कौन-कौन से तत्व शामिल होते हैं। वास्तविक खातों को अलग कर दिया गया, माल और रोकड़ में उसको उसमें शामिल कर दिया गया और अवास्तविक खातों को अलग कर दिया गया ताकि हम बहुत आसानी से लाभ और हानि, आय और व्यय का लेखा कर सकें। तो ये तो बात रही इसके विशेषताओं की। अब अगर हम बात करें कि दोहरा लेखा प्रणाली के उद्देश्य क्या हैं, हम बार-बार देख रहे हैं कि एक उद्देश्यपूर्ण प्रणाली है, व्यवसाय के उद्देश्यों को पूरा कर रही है, लेकिन आखिर व्यवसाय के ऐसे कौन-कौन से उद्देश्य हैं जिनके लिए दोहरा लेखा प्रणाली को अपनाया जाना चाहिए। तो आइए इसके उद्देश्यों पर एक नजर डालें। सबसे पहली बात यह कि ये इसका एक मुख्य उद्देश्य होता है कि छल कपट को रोका जा सके। कहीं से पैसा निकला, जहां उसको पहुंचना चाहिए था वहां पहुंचा या नहीं पहुंचा। किसी व्यक्ति के नाम से पैसा फॉर्म से निकलता है, उस व्यक्ति को मिला या नहीं। माल बेचा गया, उसका भुगतान हुआ या नहीं। माल खरीदा गया, उसका भुगतान हुआ या नहीं। इन सब चीज़ों को मैनेज करने के लिए अपनाई जाती है दोहरा लेखा प्रणाली, क्योंकि हमने देखा कि इसके दो पक्षकार हैं, एक डेबिट एक क्रेडिट, यानी एक पाने वाला दूसरा देने वाला। कहीं पर प्राप्ति है तो कहीं पर भुगतान है। दोनों पक्षकारों में लेखा तुरंत के तुरंत कर दिया जाता है, तो कहीं पर छल कपट की संभावना बचती ही नहीं है। दूसरा एक उद्देश्य होता है व्यापार के लाभार्जन शक्ति का ज्ञान। हमने देखा कि किस प्रकार जनरल लेजर और तलपट के आधार पर हम बहुत आसानी से लेखे करते हैं और जब हम बात करते हैं वित्तीय विवरणों की तो हम बनाते हैं व्यापार खाता, लाभ हानि खाता और चिट्ठा, और इनके आधार पर हम बहुत आसानी से पता लगा लेते हैं व्यापार खाते के आधार पर कि व्यापार में सकल लाभ है या सकल हानि।
लाभ हानि खातों के आधार पर हम पता लगा लेते हैं कि व्यापार में शुद्ध लाभ हो रही है या शुद्ध हानि। चिट्ठे के आधार पर हम पता लगा लेते हैं कि व्यापार में जो दायित्व है उनकी क्या पोजीशन है और संपत्ति की क्या पोजीशन है। तो ओवरऑल पूरी की पूरी वित्तीय स्थिति की जानकारी का पता हमको दोहरा लेखा प्रणाली के आधार पर मिल सकता है। तीसरा इसका उद्देश्य होता है कि वास्तविक आर्थिक स्थिति की जानकारी। चिट्ठे के आधार पर जो भी लेखे किए जाते हैं वास्तव में वही एक ऐसा लेखा होता है जो फाइनली हमको व्यवसाय की आर्थिक स्थिति क्या है ये बताता है। जब हम दो फाइनेंशियल ईयर के जो चिट्ठे होते हैं, जो बैलेंस शीट होती है, जिन्हें हम स्थिति विवरण भी कहते हैं, उनको कंपेयर करते हैं, उनकी संपत्ति और दायित्वों को कंपेयर करते हैं, तो बहुत आसानी से ये पता लगा लेते हैं कि व्यवसाय में संपत्ति और दायित्व पिछले वर्ष की अपेक्षा बढ़े या घटे। तो एक तो ये तुलनात्मक अध्ययन करने में भी सहयोगी होता है, आर्थिक स्थिति की पूरी पूरी जानकारी इससे हमको हो जाती है। एक उद्देश्य इसका ये भी होता है कि कानूनी आवश्यकताओं को भी ये पूर्ण करता है। अगर फर्म के ऊपर किसी प्रकार का कोई केस हो जाता है, कोई देयताएं, कोई दायित्व बच जाता है, ऐसी कोई कंडीशन आ जाती है, तो ऐसी कंडीशन में हमने दोहरा लेखा प्रणाली के आधार पर जो लेखे किए हैं उनको हम कोर्ट में प्रस्तुत कर सकते हैं और वो कोर्ट में प्रस्तुत करने के लिए मान्य होते हैं। तो एक तो ये कानूनी आवश्यकताओं को पूरा भी करते हैं। फिर हम देखते हैं कि एक इसका महत्वपूर्ण उद्देश्य ये भी है कि ये लेखों के गणितीय शुद्धता की जांच करने के भी काम आता है, इसलिए भी इनको बनाया जाता है ताकि व्यापार में अगर कुछ त्रुटि हो जाए, कुछ अमाउंट हम लिखना भूल जाए या कई बार हम कम अमाउंट या ज़्यादा अमाउंट लिख दें, तो वहाँ पर हम जब कंफ्यूज होते हैं कि बैलेंस अमाउंट आखिर गई कहाँ, तो उसके लिए हम फिर सहारा लेते हैं तलपट का, यानी कि ट्रायल बैलेंस का। लेकिन ट्रायल बैलेंस तक हम तभी पहुँच सकेंगे जब हमने दोहरा लेखा प्रणाली के आधार पर जनरल एंट्रीज की हों। अगर हम जनरल एंट्री नहीं करेंगे दोहरा लेखा प्रणाली के आधार पर, तो लेजर यानी कि खाता बही बनाना संभव नहीं हो पाएगा। और अगर हम लेजर यानी कि खाता बही नहीं बनाएंगे तो फिर ट्रायल बैलेंस तो बन ही नहीं सकता। तो इसका एक महत्वपूर्ण उद्देश्य ये भी है कि गणितीय शुद्धता की जांच अगर करनी है तो हमको दोहरा लेखा प्रणाली के आधार पर लेखा करना ही पड़ेगा। अगली इसकी एक महत्वपूर्ण विशेषता ये है कि आर्थिक नियोजन का ये एक महत्वपूर्ण आधार बनती है। हमने देखा कि किसी भी व्यापार में किसी भी कार्य को करने से पहले एक योजना बनाई जाती है, योजनाबद्ध तरीके से कार्य किया जाता है। चाहे छोटा व्यापार हो या बड़ा व्यापार, व्यवसायी पहले एक योजना बनाता है कि कहाँ से उसको माल खरीदना है, कहाँ पर बेचना है, बाजार की दशाओं को कैसे समझना है। तो ये सारी योजनाएँ बनाना, उनको सुचारू रूप से चलाना, इस पूरी प्रक्रिया के लिए व्यापार में दोहरा लेखा प्रणाली का होना बहुत ज़रूरी है। तो ये तो हमने देखा कि दोहरा लेखा प्रणाली के उद्देश्य क्या हैं, क्यों हम फॉलो करें दोहरा लेखा प्रणाली, क्यों करते हैं फॉलो। अब अगर हम बात करें दोहरा लेखा प्रणाली से होने वाले लाभ की, कि अगर हम दोहरा लेखा प्रणाली को अपनाते हैं तो फर्म को क्या-क्या लाभ होता है। सबसे पहली बात तो व्यवसाय संबंधी सभी सूचनाओं की जांच की जा सकती है, चाहे वो लाभ हानि से संबंधित हो, आय व्यय से संबंधित हो, संपत्ति या दायित्व के क्रय विक्रय से संबंधित हो, इन सभी सूचनाओं को हम आसानी से प्राप्त कर लेते हैं। दूसरा हमको लाभ ये मिलता है कि यहाँ पर जब व्यवसाय का क्रय विक्रय होता है, कई बार व्यवसायी अपना पूरा का पूरा व्यवसाय बेच देते हैं, या कई व्यवसायी जो होते हैं वो समरूप तरह के, मतलब जिस तरह का वो बिजनेस कर रहे हैं वैसा ही कोई दूसरा बिजनेस भी खरीदना चाहते हैं। इस कंडीशन में ये देखना बहुत ज़रूरी हो जाता है कि जिस व्यापार को खरीदा जा रहा है क्या वो खरीदने योग्य है, कहीं पहले से बहुत लॉस में तो नहीं है, उसके संपत्ति दायित्वों की क्या स्थिति है, लाभ हानियों की क्या स्थिति है। तो ये सारी जानकारी कैसे पता चलेगी? जब हम उसके वित्तीय विवरण देखेंगे, हम उसके ट्रेड अकाउंट यानी कि व्यापारिक खाता देखेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट देखेंगे एंड फाइनली बैलेंस शीट अगर हम चेक कर लेते हैं तो बहुत आसानी से उसकी उसकी वित्तीय स्थिति पता चल जाती है और हम ये जान लेते हैं कि वास्तव में ये जो व्यापार है खरीदने योग्य है या नहीं। तीसरा एक लाभ ये भी मिलता है कि तुलनात्मक अध्ययन के आधार पर उपयोगी निष्कर्ष निकाले जा सकते हैं। उद्देश्यों के अंतर्गत हमने देखा था कि तुलना करने के ये काम आते हैं। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि तुलना करने के बाद हम उसका एनालिसिस करते हैं, विश्लेषण हम करते हैं कि हमने दो अलग-अलग फाइनेंशियल ईयर के बैलेंस शीट की तुलना की तो हमको क्या आउटपुट दिख रहा है, क्या लाभ बढ़ रहा है या घट रहा है, संपत्ति की वैल्यू बढ़ी है या घटी है, दायित्व तो हमारे बढ़े हैं या घटे हैं। और फिर इसका हम एक एनालिसिस कर लेते हैं और उसके आधार पर हम व्यापार से संबंधित जो भी हमको निर्णय लेने हैं, जो भी निष्कर्ष लेने हैं, वो हम ले सकते हैं। एक लाभ हमको इससे ये भी मिलता है कि व्यापारिक विवादों का हल करने में ये काम आती है। जैसे कि हमने देखा इसके उद्देश्यों में कि न्यायालय में हम इन लेखों को प्रमाण स्वरूप प्रस्तुत कर सकते हैं। तो केवल न्यायालय ही नहीं, बल्कि दो व्यापारियों के बीच भी आपस में अगर कोई विवाद हो जाता है तो उनको सुलझाने के लिए भी इन लेखों को प्रस्तुत किया जा सकता है। वैसे ही एक लाभ ये भी प्राप्त होता है कि अगर किसी व्यापारी को ऋण लेना है, किसी भी व्यापार में, चाहे वो छोटा हो या बड़ा हो, व्यापारी जो है वो ऋण लेता है अपने व्यापार को आगे बढ़ाने के लिए। कई बार वो बैंकों से ऋण लेता है या कई बार वो अपने साथी व्यापारियों से भी ऋण ले सकता है। अब ऐसे कंडीशन में कोई भी व्यक्ति या कोई भी अगली फर्म दूसरे फर्म को ऋण ऐसे ही नहीं दे देगी। पहले वो उसकी वित्तीय स्थिति की जांच करेगी कि क्या जो ऋण वो दे रही है, जिस फर्म को दे रही है, वो फर्म उसको उस ऋण की वापसी कर पाएगी, रिटर्न उसको मिल पाएगा क्या ऋण। इसको जानने के लिए जो फर्म के जो वित्तीय विवरण होते हैं उनका अध्ययन करना जरूरी होता है। तो दोहरा लेखा प्रणाली के आधार पर जिन विवरणों का निर्माण किया जाता है उनका आकलन करने के बाद कोई व्यापारी ऋण दे सकता है या फिर ऋण ले सकता है। एक लाभ ये भी यहाँ पे प्राप्त होता है कि जो बड़े पैमाने के उत्पादन होते हैं उनके लिए ये बहुत ही उपयोगी सिद्ध होते हैं, क्योंकि बड़े पैमाने पर जब उत्पादन किया जाता है तो वहाँ पर आय व्यय, लाभ हानि या संपत्ति दायित्वों का दायरा भी बहुत बड़ा होता है। सामान्यतः किसी प्रणाली से इसको लिख देना या समझ लेना आसान नहीं होता। ऐसे कंडीशन में एक सिस्टमेटिक प्लान, एक सिस्टमेटिक विवरण ये प्रणाली की ज़रूरत पड़ती है। और अगर हम विशेषताओं के साथ साथ देखें तो दोहरा लेखा प्रणाली इस बड़े व्यवसाय के जो उद्देश्य होते हैं उनको फुलफिल करती है। तो बात की जाए अगर बड़े उद्योगों की तो उनके लिए दोहरा लेखा प्रणाली काफ़ी महत्वपूर्ण सिद्ध होती है। वैसे ही इसका एक लाभ ये भी है कि अगर किसी व्यापारी को स्वयं को दिवालिया घोषित कराना हो, दिवालिया यानी कि अगर किसी व्यापारी का दायित्व उसकी संपत्ति से ज़्यादा हो जाए, यानी कि सीधे सरल शब्दों में हम कहें तो उसका बैंक बैलेंस चेक कर लें, उसके जो स्थायी संपत्तियां हैं, भवन, मकान, दुकान, फर्नीचर, मोटर व्हीकल, इस तरह की जो संपत्तियां हैं, जितना भी उसके पास कैश है सबको टोटल कर लें और जितनी उसकी लाइबिलिटीज़ हैं यानी जितना उसके ऊपर लोन है अलग-अलग व्यक्तियों को देना है उन सबको टोटल कर लें, तो यहाँ पर संपत्तियाँ कम और दायित्व ज़्यादा हो जाते हैं। ये एक ऐसी स्थिति होती है जब किसी व्यापारी को दिवालिया घोषित कर दिया जाता है, इंसॉल्वेंट घोषित कर दिया जाता है। तो कैसे पता चले कि संपत्तियाँ कम हो गई हैं और दायित्व ज़्यादा हो गया है? कहीं वो अगला व्यापारी झूठ तो नहीं बोल रहा है कि मुझे दिवालिया घोषित कर दो, मैं तुम्हारा ऋण चुका पाने में समर्थ नहीं हूँ। इन सबकी जांच करने के लिए दोहरा लेखा प्रणाली के आधार पर बनाए गए लेखे काफ़ी महत्वपूर्ण सिद्ध होते हैं। वैसे ही एक लाभ मिलता है जब कर्मचारियों के हित की बात आती है। कर्मचारी केवल व्यवसाय में वेतन ही प्राप्त नहीं करते, बल्कि वेतन उनका इंक्रीज होता है, बढ़ता है समय-समय पर। मजदूर भी एक उम्मीद करता है, अपेक्षा करता है किसी भी व्यापारिक फर्म से कि समय-समय पर उसकी मजदूरी बढ़ाई जाएगी या उसको कुछ अतिरिक्त लाभ बोनस या ब्याज के रूप में भी दिए जाएंगे। अब अगर बात करें यहाँ पर फर्म के जो लाभ है उसका कर्मचारियों के हितों से कनेक्शन, तो प्रत्येक व्यापारी ये चाहता है, ये सोचता है कि अगर उसकी फर्म ग्रोथ करेगी, ज़्यादा पैसा अर्न करेगी, ज़्यादा लाभ प्राप्त करेगी, तो उसका एक छोटा हिस्सा कर्मचारियों को भी बोनस के रूप में या फिर इंक्रीमेंट के रूप में दिया जाएगा। लेकिन जनरली ऐसा अगर ना हो पाए, अगर गलत जानकारी प्रस्तुत की जाए, कर्मचारियों का वेतन या वेतन वृद्धि रोकी जाए या बोनस से उनको वंचित किया जाए, तो ऐसी कंडीशन में मजदूर या कर्मचारी दोहरा लेखा प्रणाली के अंतर्गत जो लेखे बनाए गए हैं उनका अगर अवलोकन करें तो सही-सही स्थिति का, कंपनी की आर्थिक स्थिति का सही-सही पता लगाया जा सकता है और ऐसे कंडीशन में वो अपने हित के लिए, अपने वेतन वृद्धि के लिए, अपने बोनस संबंधी जो लाभ होते हैं उनके लिए फर्म के सामने डिमांड रख सकते हैं। ऐसा ही एक लाभ देखने को मिलता है करों के निर्धारण के संबंध में। टैक्स जो कि प्रत्येक व्यापार को देने ही होते हैं, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष, सबसे अब हम देख रहे हैं कि जीएसटी के रूप में पे करना होता है। इनका निर्धारण कैसे किया जाए, कितनी आय है फर्म की और कौन सी आय टैक्सेबल है, इस पूरी जानकारी को प्राप्त करने के लिए लेखों का निरीक्षण करना बहुत जरूरी हो जाता है। तो करों के निर्धारण में भी दोहरा लेखा प्रणाली के अंतर्गत बनाए गए लेखे काफ़ी उपयोगी सिद्ध होते हैं। एक लाभ इस प्रणाली में ये भी मिलता है कि इससे व्यापार के जितने पक्षकार प्रभावित हो रहे हैं उन सभी के बारे में जानकारी प्राप्त हो सकती है।
इन पक्षकारों पर अगर हम एक नज़र डालें तो उत्पादक वर्ग की बात करें हम, विक्रेता वर्ग की बात करें, क्रेता वर्ग की बात करें, निर्यातक, आयातक, जितने भी व्यापारी होते हैं, जितने तरह के पक्षकार होते हैं, दोहरा लेखा प्रणाली के अंतर्गत इन सभी पक्षों पर जो भी जिन जिस भी प्रणाली का प्रयोग किया जाता है वो इन सभी पक्षों के संबंध में जानकारी एकत्र कर लेती है। तो इसके आधार पर व्यापार के सभी पहलुओं पर, सभी पक्षकारों पर नज़र रखी जा सकती है और साथ ही साथ एक लाभ सरकार को भी मिलता है। सरकार किसी भी व्यवसाय में, चाहे हम टैक्स के दृष्टिकोण से बात करें या अन्य किसी दृष्टिकोण से, वित्तीय विवरणों के आधार पर किसी भी व्यवसाय की आर्थिक स्थिति को बहुत आसानी से समझ सकती है। तो ज़रूरत पड़ने पर सरकार इन्हीं लेखों के आधार पर कोई नियम बनाने या कोई निर्णय लेने का कार्य करती है। इसी तरह देखा जाता है कि एक वैज्ञानिक प्रणाली का लाभ प्रदान करती है। हमने देखा कि कितने सारे नियम, कितने सारे सिद्धांतों को फॉलो करते हुए दोहरा लेखा प्रणाली के अंतर्गत लेखे किए जाते हैं। तो कुल मिलाकर वैज्ञानिक प्रणाली का भी लाभ इसके द्वारा प्राप्त किया जा सकता है। वैसे ही अगर हम बात करें अंकगणितीय शुद्धता की, तो वो तो हमने देखा इसके उद्देश्यों के अंतर्गत कि किस प्रकार दोहरा लेखा प्रणाली से अंकगणितीय शुद्धता की जांच तलपट के माध्यम से बहुत आसानी से की जा सकती है। और साथ ही साथ ये एक लोचपूर्ण प्रणाली है, ये भी बहुत अच्छी एक बात है इसके लिए। फ्लेक्सिबल है, कमी या वृद्धि आ, कुछ इसमें की जा सकती है। ये डिपेंड करता है कि व्यवसाय की प्रकृति किस तरह की है। तो यहाँ हमने देखा कि कौन-कौन से इसके लाभ होते हैं दोहरा लेखा प्रणाली के। अब हम एक नज़र डालें हानियों पर। इतने सारे लाभ के साथ-साथ कुछ हानियां भी हैं दोहरा लेखा प्रणाली में, जिसके अंतर्गत हम सबसे पहले देखते हैं कि ये जो प्रणाली है केवल बड़े व्यवसायियों के लिए उपयुक्त है, या फिर हम कहें तो बड़े व्यवसायी इसको बहुत आसानी से फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि उनका जो व्यापारिक क्षेत्र होता है काफ़ी बड़ा होता है। ये कहा जाए तो उनके लिए तो बहुत ज़रूरी हो जाता है कि वो दोहरा लेखा प्रणाली को ही अपनाएं, क्योंकि इसके आधार पर जितने भी उनके लेखे होते हैं उनका आसानी से उनमें विवरण प्रस्तुत किया जा सकता है और ज़रूरत पड़ने पर उसको देखा जा सकता है। लेकिन जो छोटे व्यवसायी होते हैं, छोटे जो व्यापार होते होते हैं, शायद उनके लिए इन नियमों को फॉलो कर पाना थोड़ा सा कठिन होता है।
दूसरी एक हानि होती है कि विशिष्ट ज्ञान की आवश्यकता पड़ती है। जनरल में हमने देखा कि कितने सारे गोल्डन रूल्स को फॉलो करने हैं। उसके बाद कैसे लेजर बनाना है, ट्रायल बैलेंस कैसे बनाना है, फाइनल अकाउंट के अंतर्गत भी काफ़ी जटिल लेखे हम करते हैं, ट्रेडिंग अकाउंट बनाते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते हैं और उनके बैलेंसेस के बेस पे फिर हम फाइनल अकाउंट यानी कि चिट्ठा यानी बैलेंस शीट बनाते हैं। तो ये कोई आसान प्रक्रिया नहीं है। इनको बनाने के लिए पूरा का पूरा लेखांकन से संबंधित ज्ञान होना बहुत ज़रूरी होता है। तीसरी एक हानि हम ये कह सकते हैं कि मितव्ययिता का अभाव पाया जाता है, यानी अगर यानी अगर हम दोहरा लेखा प्रणाली से अपने व्यापार के लेखों को व्यवस्थित करना चाहते हैं तो हमको बाकायदा एक सिस्टमेटिक प्लान वहाँ पर हमको करना पड़ेगा। बहुत सारे हमको सिस्टम्स की भी ज़रूरत होगी, साथ-साथ हमको एक टीम की ज़रूरत होगी और नॉर्मल किसी टीम के द्वारा ऐसा लेखांकन कार्य किया भी नहीं जा सकेगा। उसके लिए हमको एक प्रशिक्षित व्यक्तियों की टीम जिनको लेखांकन का विशेष ज्ञान हो, उन व्यक्तियों की ज़रूरत पड़ेगी। तो उनको हमको फिर पेमेंट भी करना होगा। ऐसी कंडीशन में हम कह सकते हैं कि अगर हम डबल एंट्री सिस्टम को फॉलो करते हैं तो शायद उसमें मितव्ययिता का अभाव होता है। एक हानि हम ये भी देख सकते हैं कि काफ़ी लंबा प्रोसेस है। एक तो हमने व्यवहार को पहले लिखा नॉर्मली, क्या बेचा, क्या खरीदा, किसको भुगतान किया, आय कहाँ से प्राप्त की, व्यय कहाँ पर किए गए, फिर उसको हमने जनरलाइज किया, पंजी प्रविष्टि हमने की, इन पंजियों के आधार पर हमने लेजर बनाए। लेजर अपने आप में काफ़ी जटिल प्रक्रिया है, अलग-अलग व्यवहारों के लिए अलग-अलग लेजर बनाए जाते हैं। इन लेजर के छोटे-छोटे बैलेंसेस को निकालकर ट्रायल बैलेंस बनाए जाते हैं। ट्रायल बैलेंस में एडजस्टमेंट को देखते हुए फिर हम ट्रेडिंग प्रॉफिट एंड लॉस, फिर बैलेंस शीट तैयार करते हैं। तो काफ़ी लंबी प्रक्रिया को फॉलो करता हुआ ये आगे बढ़ता है। तो हम ये कह सकते हैं कि अमितव्ययी तो है, साथ-साथ टाइम टेकन प्रोसेस भी है, काफ़ी समय लेता है। एक हानि हम इसमें ये भी देखते हैं कि नियंत्रण का अभाव होता है। जो सिद्धांत निर्धारित कर दिए गए हैं, जो नियम निर्धारित कर दिए गए हैं, उन्हीं के आधार पर, वैसे ही खातों के वर्गीकरण के आधार पर ये जो पूरी की पूरी प्रक्रिया है वो चलती है। एडिशनल कोई कंट्रोल अगर कोई व्यवसायी करना चाहे, कोई नियंत्रण लगाना चाहे तो शायद वो संभव नहीं हो पाता है। ठीक इसी तरह हम देखते हैं कि त्रुटियों का पता लगाना एक जटिल प्रक्रिया है। हमने बहुत आसानी से कह दिया कि हम जनरल लेजर और ट्रायल बैलेंस के आधार पर अंक गणितीय शुद्धता की जांच कर सकते हैं।
ट्रायल बैलेंस अगर बराबर आ जाता है तो हम ये मान लेते हैं कि हमने जो एंट्रीज की है वो सही है, लेकिन ऐसा कहना कहीं ना कहीं गलत है। कई बार ये भी देखने को मिलता है कि ट्रायल बैलेंस टैली हो जाता है, लेकिन फिर भी उसमें अंकगणितीय त्रुटियाँ रह जाती है। अंकगणितीय त्रुटियाँ पकड़ में आ भी जाएँ तो सैद्धांतिक त्रुटियाँ पकड़ में नहीं आती। तो त्रुटियों का पता तो लगाया जा सकता है, लेकिन फिर भी ये काफ़ी जटिल प्रक्रिया होती है। ठीक इसी तरह एक हानि और देखने को मिलती है कि भ्रामक निष्कर्ष की संभावना बनी रहती है। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग रहता है, बहुत आसानी से समझ में नहीं आता कि जनरलाइज कर रहे हैं उसके बेस पे हम लेजर करें, कैसे किसको डेबिट किया जाए किसको क्रेडिट किया जाए। शायद इसीलिए कहा गया है कि एक विशिष्ट ज्ञान वाला व्यक्ति ही इस पूरे कार्य को कर सकता है। नियमों के क्रियाशीलता में भी काफ़ी कठिनाई होती है। इतने सारे जटिल नियम, पूरी की पूरी वैज्ञानिक पद्धति, इतने सारे प्रिंसिपल, इतने सारे सिद्धांतों को फॉलो करते हुए आगे बढ़ना है। कहीं ना कहीं ये तो हम कह सकते हैं कि इतने सारे नियमों को फॉलो कर पाना, उसके आधार पर निष्पादन कर पाना काफ़ी कठिन काम होता है। तो ये तो हमने बात की दोहरा लेखा सिद्धांत की हानियों की। अब हम देखें कि जब हम दोहरा लेखा प्रणाली के आधार पर लेखांकन करते हैं तो हमको कौन-कौन से प्रिंसिपल यानी कि सिद्धांत फॉलो करने पड़ते हैं। सबसे पहला सिद्धांत दोहरा लेखा प्रणाली का ये कहता है कि प्रत्येक सौदे से दो खाते प्रभावित होते हैं। नाम ही है उसका दोहरा लेखा। आइए इसको एक एग्जाम्पल समझें। दोहरा लेखा प्रणाली का कहना है कि प्रत्येक सौदे के दो खाते प्रभावित होते हैं, इस सिद्धांत को ध्यान में रखकर लेखा करना है, जैसे कि हमने पहले भी देखा। राम ने मोहन को दिया, दो पक्षकार प्रभावित हुए, राम और मोहन। राम ने दिया, राम के पास से कैश गई, किसको दिया? मोहन को दिया, मोहन के पास पैसे आए। ये एक उदाहरण हुआ। दूसरा, नगद माल खरीदा, व्यवसाय से पैसा गया, रोकड़ प्रभावित हुई। जब हम नगद माल खरीदेंगे तो पैसा तो जाएगा हमारे पास से। माल खरीदा, स्टॉक आया, माल आया, दो पक्षकार प्रभावित हुए, रोकड़ और माल।
तो जितने भी सौदे हम करते जाएं, हम देखते जाते हैं कि प्रत्येक सौदे से दो पक्षकार प्रभावित होते हैं। ये एक सिद्धांत। दूसरा सिद्धांत कहता है कि दो खातों में एक साथ लेखा होना चाहिए। अगर कोई पाने वाला पक्षकार है तो जैसे ही हम पाने वाले में एंट्री कर रहे हैं वैसे ही हम तुरंत के तुरंत डेबिट के साथ साथ क्रेडिट पक्ष में भी एंट्री कर लें। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम जनरल एंट्री कर रहे हैं और हमारा प्रश्न है नगद माल क्रय किया, तो हम इसको जनरल लिखेंगे क्रय खाता डेबिट रोकड़ खाता से। तो हम यहाँ लिखेंगे purchase account debit to cash account, और यहाँ हम देख रहे हैं कि डेबिट और क्रेडिट दोनों में हमने एक साथ एंट्री कर दी। यही तो दोहरा लेखा प्रणाली है, एक साथ हमने दोनों की एंट्री कर दी। तो इस प्रिंसिपल को हमको ध्यान में रखना है कि तुरंत के तुरंत दोनों पक्षों में हमको प्रविष्टि कर देनी है। तीसरा सिद्धांत ये बताता है कि प्रत्येक खाते के दो पक्ष होते हैं, होना चाहिए और दोनों में एक साथ लेखा करना चाहिए, जिसे कि हम पहले से देख चुके हैं, दो पक्ष होते हैं, तो इसके बारे में बहुत अधिक बताने की जरूरत नहीं है। चौथा सिद्धांत कहता है कि प्रभावित खाते में एक नाम और दूसरा जमा, दोनों एक दूसरे के विपरीत होंगे। कोई पैसा देगा तो किसी के पास पैसा आएगा, कोई माल बेच रहा है तो कोई दूसरा व्यक्ति उस माल को खरीद रहा है, यानी कि एक डेबिट होगा तो दूसरा क्रेडिट जरूर होगा। एक उदाहरण के तौर पर हम देखें, नगद माल बेचा। जब हम नगद माल बेचेंगे तो हमारे पास क्या आएगा? कैश, यानी कि रोकड़। और हमने गोल्डन रूल में देखा कि रोकड़ अगर व्यापार में आता है तो डेबिट होता है, यानी यहाँ हम जनरल एंट्री लिखेंगे कैश अकाउंट डेबिट। और जब हमने माल बेचा तो हमारे पास से क्या आ गया? माल, यानी कि गुड्स। या फिर हम अगर जब माल बेचते हैं तो हम क्या कहते हैं उसको? सेल। तो यहाँ हम क्या लिखेंगे? To sales, cash account debit to sales. तो यहाँ पे हमने देखा कि एक पक्ष डेबिट हुआ और दूसरा क्रेडिट। तो ये इसका एक प्रिंसिपल है। एक सिद्धांत ये भी है कि इसमें दो पक्षकार होते हैं, एक ऋणी और ऋणदाता। ऋणी जिसको हम यहाँ पर डेटर्स के नाम से जानेंगे और ऋणदाता जिसको हम यहाँ पर क्रेडिटर के नाम से जानेंगे। डेटर्स मतलब देनदार, जो कि एक संपत्ति के रूप में हम व्यापार में रखते हैं। क्यों? क्योंकि उनसे हमको भविष्य में पैसा प्राप्त होगा। और क्रेडिटर्स मतलब लेनदार, जिनको हम एक दायित्व के रूप में व्यापार में रखते हैं। क्यों? क्योंकि वो हमारे लेनदार हैं, कभी हमने उनसे उधार माल खरीदा रहा होगा, अब हमको उनको फ्यूचर में पैसा देना है। तो ये भी एक नियम बताता है दोहरा लेखा प्रणाली, ये भी एक सिद्धांत फॉलो करता है कि एक पक्ष का ऋणी और दूसरा ऋणदाता होता है। उसके बाद इसका एक सिद्धांत है कि निश्चित नियमों के आधार पर लेखा करना है।
क्या है ये निश्चित नियम, कैसे इनका लेखा किया जाता है, इसके बारे में हमने इसके पहले बहुत अच्छे से जाना। गोल्डन रूल हमने देखा, नियम हमने देखे, तीन पक्षकार होते हैं, तीन अलग-अलग खाते होते हैं, व्यक्तिगत खाता, व्यवसायिक खाता और अवास्तविक खाता। व्यक्ति, फर्म या कंपनी से संबंधित जो खाता है वो व्यक्तिगत, माल या रोकड़ से संबंधित जो खाता है वो वास्तविक, आय व्यय या लाभ हानि से संबंधित जो खाता है वो अवास्तविक। तो कुछ निश्चित नियमों को फॉलो करते हुए आगे बढ़ना है, ये भी इसका एक प्रिंसिपल है। तो यहाँ हमने बात की दोहरा लेखा प्रणाली के सिद्धांतों के बारे में।